हाय फ्रेंड्स, मैं उपेंद्र कुमार पांडे, आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। गैस में जैसा कि आप लोग को machine design के Chapter-6 flange coupling coupling के बारे में कुछ टॉपिक आपको नेक्स्ट क्लासेस में जैसा कि बात किया था, आज का टॉपिक होने वाला है sleeve या muff coupling के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो लास्ट तक देखना है तभी आप लोग को समझ में आएगा। चलिए मैं जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं sleeve या muff coupling क्या होती है। जैसा कि आप लोग को मैंने नेक्स्ट क्लासेस में जब बात किया था तो यहाँ पे आप लोग को coupling बताया था, coupling क्या होती है और coupling के प्रकार कौन-कौन से होते हैं, मतलब इन सभी टॉपिक के बारे में पूरे पूर्ण रूप से डिस्कशन किया था। अगर आप coupling वाली वीडियो नहीं देखे हैं तो अब आप लोग को लोग को समझ में नहीं आएगा, बट अगर आप लोग देखना भी चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने उसकी भी लिंक दे दी है, जाके आप वॉच कर सकते हैं। ठीक है, चलिए मैं देखते हैं जैसे कि आप लोग को sleeve या muff coupling होती क्या है। तो यहाँ पे आप लोग को छोटी सी एक डिफिनीशन के माध्यम से हम क्या होती है coupling क्या होती है इनके बारे में जान लेते हैं। तो coupling जैसा कि आप लोग को मैंने बताया था किन्हीं दो सॉफ्टों को यानी दो राडों को जोड़ने के लिए किया जाता है। ठीक है, मतलब जो युक्ति अपनाई जाती है उसे क्या बोलते हैं हम, coupling के माध्यम से। मतलब coupling क्या कहता है। अब बात किया जाए यहाँ पे sleeve या muff coupling क्या होती है इनके बारे में, तो इनको हम डेफिनेशन के माध्यम से सबसे पहले देखेंगे। तो डेफिनेशन हमारा क्या कहता है, इसे बॉक्स या कॉलर coupling भी कहते हैं। मीन्स कहने का मतलब जो sleeve coupling होती है इसे हम एक नाम से और किस नाम से जानते हैं, तो इसे बॉक्स या कॉलर के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, आपको एग्जाम के लिए मैं एग्जाम के में कहने का मतलब है घुमा के क्वेश्चन पूछ सकता है कि क्या होता है बॉक्स या कॉलर coupling क्या होती है, संक्षिप्त वर्णन कीजिए। तो आप लोग बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होना है, मतलब इसे क्या बोलते हैं, sleeve या muff coupling के बारे में ही बताना है। आगे बात किया जाए, यह एक सरलतम प्रकार की दृढ़ coupling है जो छोटे साइज की शाफ्टों को जोड़ने के काम आता है। कहने का मतलब है जो sleeve या coupling क्या होती है, एक छोटे साइजों को जोड़ने का मतलब छोटे दोनों शाफ्टों को जोड़ने के लिए इसका हम sleeve या muff coupling का यूज़ करते हैं। आगे बात किया जाए, इस coupling में खोखला वेलन जिसे sleeve या muff कप muff कहते हैं। कहने का मतलब है आपका एक वेलन टाइप में होता है और वेलन टाइप में क्या होता है, दोनों शाफ्टों को इधर से एक इनपुट सॉफ्ट और एक आउटपुट सॉफ्ट लगा दी जाती है और लगाने के बाद हम एक की से क्या करते हैं उसे फिक्स कर देते हैं। ठीक है, तो आपको यहाँ पे इसके बारे में मतलब कहने का मतलब है इस प्रकार से अगर आपको जोड़ने का दिखे तो क्या कहलाता है आपका sleeve या muff coupling के अंतर्गत आता है। इसको फिगर के माध्यम से भी दिखाऊंगा।
आगे हमारा क्या कहता है, इस खोखले बेलन का आंतरिक व्यास सॉफ्ट के व्यास के बराबर होता है। मीन्स कहने का मतलब है जो खोखला बेलन का आंतरिक व्यास होता है वो सॉफ्ट क्या होता है, सॉफ्ट और जो खोखले बेलन का व्यास दोनों क्या होता है, समान होना चाहिए, तभी तो हमारा जो सॉफ्ट हो गया और बेलन हो गया तभी तो टाइट होगा ना। कहने का मतलब है जो यहाँ पे खोखले बेलन हो गया और खोखले बेलन का आंतरिक व्यास हो जाता है वो भी और सॉफ्ट का भी व्यास दोनों क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। आगे बात किया जाए, इस खोखले बेलन के दोनों सॉफ्टों के सिरों पर एक जिब हेड कुंजी द्वारा लगा दिया जाता है, जिसे muff coupling सामान्यतः ढलवा लोहा मृद इस्पात की बनी होती है। तो यहाँ पे कहने का मतलब है कि यहाँ पे जो खोखले बेलन हो गया, खोखले बेलन का जो व्यास होता है और सॉफ्ट होता है उसका व्यास क्या होना चाहिए, एकदम सेम होना चाहिए, ठीक है। आगे बात किया जाए यहीं पे तो इसका कहने का मतलब है जो इसका जो sleeve या muff coupling किसका बनाया जाता है, तो ढलवा लोहा का भी बनाया जाता है और वहीं पे मृद इस्पात का भी बनाया जाता है। मतलब दोनों जो इसका मटेरियल्स यूज़ किया जाता है उनके दोनों मटेरियल्स के coupling बनाए जाते हैं। अब बात किया जाए यहाँ पे फिगर के माध्यम से, तो मैं फिगर आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दो सॉफ्ट, ठीक है, एक ड्राइविंग सॉफ्ट हो जाता है और एक ड्रिवन सॉफ्ट। मीन्स कहने का मतलब एक इनपुट सॉफ्ट और एक आउटपुट सॉफ्ट हो जाता है, ठीक है। चालक और चालक मतलब चालक होता है, एक चलित होता है, ठीक है। कहने का मतलब दो सॉफ्ट हो गई। अब यहाँ पे आप लोग को यहाँ पे एक की दिखाई गई है जिसे बोलते हैं कुंजी, और वहीं पे आपका ये यहाँ पे पूरा बेलना टाइप में क्या होता है आपका, ये muff होता है, ठीक है। जो क्या करता है, दोनों सॉफ्ट को जोड़ने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, एक muff का प्रयोग करते हैं। मतलब कहने का मतलब है इसे आवरण के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इन दोनों सॉफ्ट को जोड़ने के लिए हम जिस युक्ति का प्रयोग करते हैं और साथ में एक कुंजी का प्रयोग करते हैं, तो क्या कहलाता है आपका हमारा sleeve या muff coupling के अंतर्गत आ जाता है। यहाँ पे आप जैसा फिगर के माध्यम से देख पा रहे हैं, ये आपकी पहली सॉफ्ट हो जाती है और ये दूसरी सॉफ्ट हो जाती है। इन दोनों सॉफ्ट को एक समान अक्ष पर क्या किया गया है, रख कर साथ में बीच में एक बेलनाकार बेलन लगा दिया गया और बेलन लगाने के बाद क्या किया जाए, दोनों तरफ से हम एक कुंजी फिक्स कर दी गई है। ये जोड़ हमारा इस प्रकार से अगर आपको जोड़ देखने को मिले तो sleeve या muff coupling के अंतर्गत आ जाता है। बात किया जाए जैसे कि आप लोग को यहाँ पे जो muff वाला होता है, muff का इंटरनल व्यास और साथ में जो सॉफ्ट का व्यास, दोनों क्या होना चाहिए, जब सेम होगा तभी आपका सही रूप से पूर्ण रूप से फिक्स होगा। तो कहने का मतलब है इन दोनों का व्यास क्या होना चाहिए, हमारा सेम होना चाहिए, ठीक है, वही बताया गया। और इसका किस का किस मटेरियल्स का बना होता है, तो जैसा कि आप लोग को मैंने बताया था मृदु इस्पात या ढलवा लोहे का भी बनाया जाता है। आगे बात किया जाए तो आगे हमारा टॉपिक क्या था, इसके लाभ कौन-कौन से होते हैं, ठीक है, यानी sleeve या muff coupling के लाभ कौन-कौन से होते हैं, एडवांटेज जिसे बोलते हैं, इनके बारे में हम देखेंगे।
तो पहला हमारा टॉपिक है, इस coupling का मुख्य लाभ यह है कि इसकी बाहरी सतह पर कोई उभरा हुआ भाग अथवा अंग नहीं होता है, जिसके कारण यह coupling एक सुरक्षित प्रकार की coupling कहती है। मीन्स कहने का मतलब है जो sleeve या muff coupling होता है, ये कहीं कहीं किसी प्रकार की ऐसी coupling होती है कि जिसमें बाहरी मतलब बाहरी पुर्जों पर क्या होता है, विभिन्न पार्ट लगे होते हैं, ठीक है, जिससे हमें क्या होता है, कुछ ना कुछ खतरे भी उत्पन्न होने का मतलब संभावनाएं रहती है। तो कहने का मतलब है जो sleeve या muff coupling होती है, जिसका बाहरी पार्ट होता है एकदम बराबर होता है। कहने का मतलब है कुछ ऐसे जो कहने का मतलब है कुछ यहाँ पे दुर्घटना के ऐसे रिलेटेड कोई पार्ट ऐसा नहीं लगा होता किस पे, sleeve या muff coupling के बाहरी पार्टों पर। कहने का मतलब है ये एकदम सुरक्षित, सुरक्षित sleeve या muff coupling होता है। इनके बारे में नेक्स्ट कहता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है सेकंड, आवश्यकता पड़ने पर इस coupling को दोबारा खोला भी, खोलने खोला या बंद भी किया जा सकता है। कहने का मतलब है, तो कहने का मतलब है जो sleeve और मफलिंग क्या होता है, आवश्यकता अनुसार हम क्या करते हैं, इसे चेंज भी कर सकते हैं, ख़राब हो गई तो इसे हम बना भी सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग को ये coupling के अंतर्गत मतलब लाभ आ जाते हैं। नेक्स्ट बात किया जाए इसकी सीमाएं, लिमिट जिसे बोलते हैं, लिमिट हमारी क्या होती है इसके बारे में हम देखेंगे। तो पहला टॉपिक आता है हमारा, इस coupling अधिक शक्ति या मरोड़ गुण पारेषित नहीं कर पाता, अधिक शक्ति पारेषण से कुंजी असफल होने का खतरा होता है। मतलब इसकी जो लिमिट होती है, इसकी सीमाएं होती है, वो क्या होती है, जो इसका अधिक शक्ति क्या होता है, जो इस coupling, हे श्रीकांत, इस coupling में क्या होता है, इसकी जो पावर होती है बहुत ज़्यादा होती है और साथ में क्या होता है, इसका मरोड़ गुण पारिषित होता है वो बिल्कुल कम होता है, ठीक है। तो I hope guys यहाँ पे आप लोग को यहाँ की sleeve या muff coupling के बारे में पूर्ण रूप से जानकारी मिल गई होगी। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।